दोस्तों, इस वीडियो को मैं सिर्फ और सिर्फ आपके लिए बना रहा हूं, किसी कंपनी को किसी प्रकार का कोई भी फ़ायदा पहुंचाने के लिए मैं इस वीडियो को नहीं बना रहा हूं। इसलिए मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप मेरी इस वीडियो को पूरा देखें अगर आपके पास टाइम है तो, और अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इस वीडियो को यहीं पर स्किप कर दें, क्योंकि आपने आधी अधूरी वीडियो देख के हो सकता है आप किसी निर्णय पर पहुँचें कि आपको कौन सी Bike खरीदनी है, तो ये आपका व्यक्तिगत निर्णय होगा। अगर आप मुझे नहीं समझ पाए, मैं जो कहना चाहता हूँ आप अगर उसको नहीं समझ पाए और आपने कोई निर्णय ले लिया तो ये आपका व्यक्तिगत निर्णय होगा, मुझे आप इस चीज़ के लिए दोष मत देना। और ऐसा मैं आपसे इसलिए कह रहा हूं क्योंकि आप लोग कई बार मुझसे ये पूछते हैं कि मैं कौन सी Bike यूज करता हूं, मेरे पास कौन-कौन सी बाइकें हैं, तो इसलिए मैंने आज तक आपको इस बात का जवाब नहीं दिया, उसका भी मैं आपको कारण बताता हूं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस वीडियो में मैं आपको क्या बताऊँगा। आप मेरे पीछे यामाहा की F Z S version 2 देख रहे हैं, ये मेरी खुद की Bike है, इसको मैं चलाता हूँ, मेरे भाई लोग चलाते हैं, मेरे परिवार में सभी चलाते हैं इस Bike को। तो इसलिए आज मैं आपको बताऊँगा कि ये Bike तैंतालीस हज़ार किलोमीटर चलने में इसने मेरा कितना खून पिया है, इसमें कितने पैसे मेरे खर्च हुए हैं, कितनी बार इसकी सर्विस हुई है, कैसी चली है, सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पर मुझे किसी ग्राहक, किसी कस्टमर से पूछने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि मैं खुद एक ग्राहक हूँ इस Bike का, इस कंपनी का, तो मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ। और ऐसा मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि कई बार मैंने अपने कमेंट में पढ़ा कि लोग ये कहते हैं कि उन्होंने मेरी वीडियो को देखकर एक Bike खरीदी, और जहां पर मैं रहता हूं वहां पर भी कई लोगों ने कहा कि भाई मैंने आपकी वीडियो देखकर यामाहा की F Z S version 3 खरीद ली। तो कभी-कभी मुझे खुशी होती है कि लोग मुझे इस लायक समझते हैं, मेरे ऊपर भरोसा करते हैं, मेरी वीडियो के ऊपर भरोसा करते हैं, इसलिए उन्होंने एक Bike खरीदी। तो इसीलिए अब और कभी-कभी थोड़ा बहुत दुख भी होता है, डर भी होता है कि उन्होंने जिस Bike को ख़रीदा है भाई उसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, नहीं तो वो आगे चलकर क्या सोचेंगे, उनका भरोसा ना उठे। इसलिए मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ कि ये मेरी Bike है और इसको हमने ख़रीदा है और क्या-क्या इसके अंदर प्रॉब्लम आई है। अब यहाँ पर आप लोग हो सकता है जैसे कि मैं इसका यूजर रिव्यू दूंगा तो आप लोग ये सोच सकते हैं कि यामाहा की F Z S version 3 अलग है और ये अलग है, तो उसमें यूजर रिव्यू आप अगर दोगे तो उससे हमारा क्या फ़ायदा होगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यामाहा की F Z S version 3 जो है उसके अंदर बॉडी लाइन चेंज है, हेडलाइट चेंज है, उसका मीटर चेंज है, बस आपको इंजन वही मिलेगा, फ्यूल इंजेक्शन वही मिलेगा, टायर वही मिलेंगे, चेन स्पॉकेट वही मिलेगी। और इसी में प्रॉब्लम आती है, आपकी टंकी निकल के कहीं तो भागेगी नहीं, सीट काउल या सीट तो निकल के भागना नहीं है, तो इसलिए उसको चलने में वही प्रॉब्लम आएंगी जो इस यामाहा की F Z S version 2 में आई हैं। अब इतनी सारी मैंने आपको बातें बता दी इसलिए क्योंकि आप लोग जानना चाहते थे कि मेरे पास कौन सी Bike है। अब अगर आप इस वीडियो को पूरा नहीं देखें, देखेंगे और आप जल्दबाजी में जाके चाहे यामाहा की एफ जेड एस खरीद लें या कोई और Bike खरीद लें, किसी आप निर्णय पर पहुंचेंगे और आपने मेरी बातें नहीं सुनी कि इसमें कितना खर्चा आया है, तो भाई आप लोग फंस सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि मैंने जिस Bike को ख़रीदा है वो दुनिया की सबसे अच्छी Bike है, ऐसा नहीं हो सकता है। सबकी कंडीशंस अलग हो सकती है, सबके स्थान अलग हो सकते हैं, वो अलग तरीके से चलाते हैं। इसलिए प्लीज़ भाई आप इस वीडियो को पूरा देखो, तभी आपको पता चल पाएगा। अब ज़्यादा आपका टाइम नहीं ख़राब करता हूँ क्योंकि आपका टाइम बहुत ही कीमती है और आप मेरे लिए बहुत ही कीमती हैं। और आपका हमारे इस चैनल पर bike point by Mintu and Rahul पर दिल से मैं स्वागत करता हूं। मैं हूं Mintu और आप हमारे इस चैनल पर बने रहें। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। और आपकी इच्छा है तो आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन मैंने उसका लिंक दिया हुआ है। दोस्तों ये है मेरी यामाहा की FZS version 2 और आप इस Bike को मेरे इस चैनल पर कई बार देख चुके हैं, क्योंकि हम इसके एलॉय व्हील को, इसके साइलेंसर कवर को, ग्रैब रेल को, टैंक कवर को, इन सारी चीज़ों को पेंट कर चुके हैं। और आप साइड से देख सकते हैं कि Bike कैसी लग रही है और इसकी कंडीशन क्या है। इसको लिए हुए हमें एक साल सात महीना हो चुका है। मैं आपको फ्रंट से दिखा दूँ कि Bike कैसी लग रही है। और पीछे Rahul हैं, कैमरा है। और यहाँ पर आप साइड से देखेंगे, वैसे मैं आपको कोई नई Bike तो दिखा नहीं रहा हूँ कि इसका आपको मॉडल और डिज़ाइन दिखाऊँ, मैं आपको सिर्फ काम की बातें बताता हूँ। तो सबसे पहले आप देख लें कि Bike कितना चली हुई है। यहाँ पर आप देखेंगे बयालीस हज़ार नौ सौ पचहत्तर किलोमीटर ये चली हुई है। आपको ऐसा ना लगे कि इसका मीटर बंद है, सिर्फ मैं आपको फ़ोटो दिखा रहा हूँ। तो इसको मैं बंद कर देता हूँ और बंद करने के बाद एक बार फिर से ऑन कर देता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे कि ये बयालीस हज़ार नौ सौ पचहत्तर किलोमीटर चली हुई है। ट्रिप मीटर में आप देखेंगे छियानवे दशमलव पाँच किलोमीटर चली हुई है। और मैं आपको इसका प्रूफ भी दिखाऊंगा कि इसका मीटर चल रहा है। तो यहाँ पर आप जीरो को ध्यान से देखेंगे, क्योंकि मैं इसका अगला पहिया घुमा के आपको दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि इसका मीटर चल रहा है, अभी भी इसका मीटर चल रहा है। तो दोस्तों अब इतना चली हुई है तो मैं आपको सबसे पहले दिखाता हूँ कि इसकी बॉडी लाइन में कहीं कोई प्रॉब्लम आई है या नहीं आई है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें बिल्कुल सही हैं, सारी चीज़ें बिल्कुल सही हैं। इसको हमने पेंट किया था तो इसका कलर हो सकता है आपको अच्छा न लग रहा हो या थोड़ा सा डल लग रहा हो, तो ये हमारी प्रॉब्लम है क्योंकि हमने इसको पेंट किया। पेंट अच्छा है या ख़राब है ये तो अलग की बात है। और बाकी आप पीछे देखेंगे तो जैसे कि इसके साइड पैनल, ये सारी चीज़ें कहीं कुछ भी टूटे नहीं हुए हैं। ये स्क्रैच हमारी वजह से आया हुआ है। ये पेंट इसका यहाँ पर उड़ गया क्योंकि बैठने पर जो भी अगर आप बैठेंगे तो कुछ लगेगा तो पेंट उड़ जाएगा। इसका भी पेंट का यही हाल है, पीछे बैग रहता है तो इसलिए ये उड़ चुका है। बाकी ये सारी चीज़ें आप देखेंगे तो ये सारी चीज़ें कुछ भी टूटी नहीं हुई हैं। और साइड से मैं अगर आपको दिखाऊं तो यहाँ पर आप देखेंगे तो इसका ये टूटा हुआ है, क्योंकि जब हमने इसको ख़रीदा था तभी ये टूटा हमें मिला है, तो इसमें ये कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। बाकी आप पीछे देखेंगे ये काउल, तो ये सारी चीज़ें बिल्कुल सही हैं। और आगे आपको मैं दिखाऊँ तो मडगार्ड बिल्कुल सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे कि पुरानी Bike हो जाती हैं तो ये रबड़ ढीली हो जाती हैं। यहाँ पर स्क्रैच इसलिए लगा है क्योंकि जब ज़्यादा बड़े गड्ढे में कूदती है तो इसका ये लेग गार्ड जाके इसमें लग जाता है। बाकी हेडलाइट, ये सारी चीज़ें बिल्कुल सही हैं, इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ना मीटर हिल रहा है ना कुछ, ना ही कोई इसके अंदर आवाज़ आ रही है आगे या पीछे से। तो अब इसकी बॉडी लाइन की जो कंडीशन है वो आप लोगों ने देख ही ली है। और अब मैं आपको दिखाता हूँ जैसे कि इसके अंदर चेंज क्या हुआ है। तो यहाँ पर आप सबसे पहले ये देख लें, जैसे कि मैंने बॉडी लाइन में आपको ये मडगार्ड नहीं दिखाया, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये कपड़ा इस पर लगा के Rahul ने टाइट किया हुआ है, क्योंकि हम ही लोग इसको बनाते हैं, इसलिए मैंने वीडियो की शुरुआत में कहा है कि हमारी कंडीशन अलग हो सकती है और आपकी अलग हो सकती है। और यहाँ पर जैसे कि ये कपड़ा लगा हुआ है, ये हिल रहा था तो इसको टाइट कर दिया, ये अब आवाज़ नहीं कर रहा है, बिल्कुल सही चल रहा है।
और यहाँ पर दोस्तों अब पहले दिखा दूँ कि क्या चेंज चेंज हुआ है इसमें। इसमें तैंतालीस हज़ार किलोमीटर चलने में एक बार हमने इसका टायर चेंज करवाया है, तो कुल मिला के एक कंपनी से आया था और एक टायर ये नया लगा था और ये चल चुका है पंद्रह से बीस हज़ार। और हमने एक वीडियो बना के दिखाया हुआ कि इसके अंदर जैसे कि फोड़े निकल आए हैं, मतलब एयर बन चुका है, ये टायर फूल चुका है, तो इसको फिर से चेंज करवाना पड़ जाएगा। अब जल्दी ही चेंज करवाना है तो इसका टायर भी चेंज हो जाएगा। तो एक बार इसका टायर चेंज हुआ है, एक बार इसका ब्रेक शू चेंज हुआ है। और जिस प्रकार से आप चलाते हैं उसी प्रकार से आपके ब्रेक शू घिसते हैं, उसी प्रकार से आपको चेंज करवाना पड़ता है। अगर आप इसके ऊपर भी वीडियो चाहते हैं तो आप लोग कमेंट में बताएँ। तो पीछे हमने इसका टायर चेंज करवाया है, ब्रेक शू चेंज किया है, करवाया नहीं है क्योंकि हम ही करते हैं। और रही बात आगे की दोस्तों, तो यहाँ पर हमने एक बार इसके डिस्क पैड को चेंज करवाया है और इससे अब ज़्यादा आप ब्रेक में लगाएंगे तो दो बार आपको करवाना पड़ सकता है। फिलहाल हमने एक बार इसका डिस्क पैड चेंज किया है। और यहाँ पर आप देखेंगे डिस्क पैड में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तैंतालीस हज़ार किलोमीटर चलने में ना तो ये घिसी है ना तो कटी है, कुछ भी इसके अंदर प्रॉब्लम नहीं है। अब हमारी इस Bike में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपकी Bike में प्रॉब्लम है तो मैं नहीं कह सकता हूँ। वैसे यामाहा की डिस्क प्लेट ज़्यादा नहीं घिसती हैं और इसकी बैरिंग को भी हमने चेंज नहीं करवाया है अगले पहिए की। रही बात इसके सॉकर की, तो दो बार इसके सॉकर बन चुके हैं। इसकी सॉकर सील लीक हो गई थी तो इसमें हमें चेंज करना पड़ा इसके सॉकर सील को। तो ये हो गई इसके सॉकर की बात। रही बात अगर हम इसके चेन स्पॉकेट की बात करें तो दो बार हमने इसकी चेन स्पॉकेट चेंज कर दी है और अभी आप देख सकते हैं इसकी कंडीशन क्या है। यहाँ पर आप देखेंगे तो चेन बिल्कुल सही है, इसमें ओरिंग वाली चेन होती है। और जैसा कि मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं तो इसकी ये टीथ जो हैं इस इनकी भी कंडीशन सही है, इसमें कहीं कोई आपको कंडीशन ख़राब नहीं मिलेगी। अभी ये चेन स्पॉकेट चल जाएगी और ये चैन सही चल रही है। रही बात जो आप इस पर आयल देख रहे हैं, ये इस पर डाला गया है चैन पे, तब इसकी वजह से यहाँ पर आपको थोड़ा सा कचरा सा दिख रहा होगा, थोड़ा सा ज़्यादा ख़राब दिख रहा है। तो इसी चैन का ही आयल इसके अंदर आया हुआ है, बाकी इसमें कहीं कोई भी इस Bike में लीकेज नहीं है दोस्तों। जैसे कि आप इंजन में देखेंगे बिल्कुल साफ़ सुथरा है। अब इसको जब धुलाई करवाया गया था तो इस पर डीजल मरवाया गया था, इसलिए इस पर ज़्यादा धूल मिट्टी लगी हुई है। बाकी आप देखेंगे इसके मैग्नेट कवर को, ये सारी चीज़ें बिल्कुल भी ये खुले नहीं हैं, एक बार भी इसका इंजन नहीं खुला है। यहाँ पर आप देखेंगे बिल्कुल सही है, कहीं कुछ भी इसका खुला नहीं है। लेकिन आप यहाँ पर देखेंगे तो इस कवर को खोला गया है क्योंकि इसके वाल्व क्लियरेंस को चेक करना था, तो ये सारी चीज़ें खोली गई हैं। बाकी इसमें क्लच वायर टूट गई थी तो अभी ये जुगाड़ वाली लगी है, कंपनी वाली नहीं लगी है। और बाकी इसके इंजन में कहीं कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है। इधर से आप देखेंगे तो सारी रबड़ ये सारी चीज़ें वही चल रही हैं। अब जब इतना चल जाएंगी बाइकें तो थोड़ा बहुत ये ढीले हो जाते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे तो कलर इसका उड़ा हुआ है। अब रही बात हम इसके इंजन की करें दोस्तों, तो इसमें हम दो बार इसकी क्लच प्लेटें चेंज कर चुके हैं, क्योंकि हमने एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने ट्रैक्टर और ट्राली को खींचा था। ये हमारी गलती थी, Bike की कोई गलती नहीं थी। और Rahul चला रहे थे इस Bike को, उन्होंने जब Bike नहीं खींच पा रही थी तो पूरा क्लच छोड़ के एक्सीलेटर दे दिया, तो इसकी जल गई क्लच प्लेटें और तब हमने इसको चेंज किया था और तब से हम दो बार इसको चेंज कर चुके हैं, क्योंकि जब पिकअप कम लगने लगता है तो हम इसको चेंज कर देते हैं, क्योंकि हमें चेंज करना है, ज़्यादा पैसे हमें देने नहीं हैं। हम कौन सी कंपनी का यूज कर लेते हैं, थोड़ा कम में भी काम हो जाता है। इसलिए मैं कहता रहता हूँ कि हमारी कंडीशन अलग है और आपकी अलग है। तो क्लच प्लेटें हमने इसमें दो बार चेंज कर दी है, बाकी इसमें स्पार्क प्लग वही है। ना तो हमने इसके फ्यूल इंजेक्शन में कोई भी रिपेयरिंग की है, अभी इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आई है, ना तो फ्यूल इंजेक्शन में और ना ही हमने इसमें जो फ्यूल पंप लगा हुआ है, ना ही हमने उसको एक बार भी खोल के ना तो क्लीन किया है, ना तो उसके अंदर कुछ किया है। स्पार्क प्लग भी वही है। तो अब इसके अंदर जो भी चीज़ें चेंज हुई हैं मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी, जैसे कि टायर और सीट तो आप देख ही रहे हैं दोस्तों। सीट हमने इसमें अपने आप ही एक कवर लगाया हुआ था, इसकी भी वीडियो हमारे चैनल पर है। ये कवर हमने अपने आप लगवाया था, लगाया था। तो ये चीज़ें अब ये फट रही हैं, इसको बाद में फिर से चेंज करवाना पड़ेगा। तो यही इसके अंदर प्रॉब्लम है और बाकी इसमें बॉडी लाइन में कहीं कोई आवाज़ नहीं आ रही है। और अब मैं आपको इस Bike को स्टार्ट करके दिखाता हूँ कि इसके इंजन का साउंड कैसा है। और यहाँ पर हमने स्विच ऑन कर ली, हमने का मतलब मैंने, और यहाँ पर ये Bike स्टार्ट हो चुकी है। हल्का धुआं दे रही है दोस्तों, आप देख सकते हैं। लेकिन आपको मैं आगे भी बताऊंगा। और सबसे पहले आप इंजन का साउंड देख लें, इंजन में कोई भी साउंड आपको नहीं मिलेगा। और उधर से मैं आपको दिखा दूं कि टाइमिंग चेन में कहीं कोई आवाज़ है या नहीं है, तो आप यहां पर देख सकते हैं इसके टाइमिंग चेन में कहीं कोई आवाज़ नहीं है, बिल्कुल साइलेंट चल रही है। और मैं आपको इसको स्टार्ट करके फिर से एक बार सुना देता हूं इसकी आवाज़। देख सकते हैं इसका साउंड बिल्कुल सही है, कोई प्रॉब्लम इसके इंजन के साउंड में नहीं है। इधर से आप सुन सकते हैं। तो इसके इंजन का साउंड भी बिल्कुल बढ़िया है, क्योंकि हम इसमें जो करते हैं उसको मैं आपको आगे बता दूंगा। अभी पहले आप देख लें कि इसके इंजन में कहीं कोई प्रॉब्लम मुझे नहीं लग रही है, सही चल रही है Bike. और रही बात इसकी बैटरी की दोस्तों, तो Bike के साथ जो बैटरी आई थी वही बैटरी इसके अंदर लगी हुई है, अभी हमने इसकी बैटरी चेंज नहीं की है। तो जो भी चीज़ें थी इस Bike में मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी है। अब मैं आपको कुछ और चीज़ें बता देता हूँ। तो दोस्तों आप लोगों ने देखा कि मेरी इस Yamaha FZS में तैंतालीस हज़ार किलोमीटर चलने में क्या प्रॉब्लम आई है और कितना हमने इसके पार्ट को चेंज किया है। एक बार मैं आपको फिर से बता दूं कि इसका पिछला टायर, दो बार इसके चैन स्पॉकेट और इसका जो अगला टायर है अभी चेंज नहीं हुआ है, एक बार अगला डिस्क पैड, पीछे का ब्रेक शू एक बार, एयर फिल्टर और दो बार चैन स्पॉकेट, ये सारी चीज़ें हम चेंज कर चुके हैं। अब आप लोग हो सकता है ये सोचें कि जैसे कि हम Bike को बनाते हैं तो इसकी बिल्कुल टाइम टू टाइम सर्विस करते होंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों। जैसा कि कोई ग्राहक Bike को लेकर आते हैं उनकी बिल्कुल बढ़िया से सर्विस होती है, वैसा हम नहीं कर पाते हैं क्योंकि टाइम नहीं होता है। इसके अंदर जो भी प्रॉब्लम आती है उनको हम दूर कर देते हैं, जिससे हमारी Bike सही चलती है और हमें चलाने का बिल्कुल सही तरीका पता है, तो इसलिए हम थोड़ा सा रफ राइडिंग भी करते हैं तो हमें सारी चीज़ें पता होती है। तो ज़्यादा मेरी Bike में कोई प्रॉब्लम नहीं आई है। अब इस Yamaha FZS को मैंने क्यों लिया है, अगर आप इसके ऊपर वीडियो चाहते हैं तो मैं आपको वो भी बता दूंगा। और अभी तक जब मैंने इसकी वीडियो बनाई तो आप लोगों को इसलिए नहीं बताया क्योंकि मान लो मैं आपको बता देता हूं कि दोस्तों मेरी ये Bike है, तो हो सकता है बहुत से लोग ये सोचें कि भाई इन्होंने ख़रीदी है तो बहुत अच्छी Bike होगी, इसलिए वो भी इस Bike को ख़रीदेंगे। लेकिन सबकी कंडीशंस अलग होती हैं। मैं Bike को बना भी लेता हूँ, चला लेता हूँ तो मुझे ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी, ज़्यादा खर्चा नहीं आएगा। लेकिन आपके साथ ऐसा नहीं होगा क्योंकि अब इसके अंदर जो प्रॉब्लम आएंगी वो मैं दूर कर लूँगा। लेकिन आप अगर कहीं बनवाने जाएंगे तो वहाँ पर एक के दो लग सकते हैं, तो आपको ज़्यादा खर्चा, आपका ज़्यादा टाइम लग सकता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। तो जैसा कि इस Bike को चलाने में कोई प्रॉब्लम नहीं आई है, लेकिन जैसे मैंने आपको पल्सर वाली वीडियो में बताया था कि उसका इंजन ऑयल कम हो जाता है, तो इसका भी इंजन ऑयल कम हो जाता है। इसलिए हम टाइम टू टाइम सबसे पहला काम ये करते हैं कि इसका इंजन ऑयल टाइम से चेंज कर देते हैं। इंजन ऑयल ख़त्म जैसे कि बहुत ज़्यादा कम नहीं होने देते हैं, टाइम से इसका इंजन ऑयल चेंज कर देते हैं। और जब ज़रूरत होती है तो फिल्टर इसका चेंज कर देते हैं। और बाकी प्लग हमने किया ही नहीं है चेंज, प्लग साफ़ करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। वैसे अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो हम कर देंगे, बाकी सही चलती है क्योंकि फ्यूल इंजेक्शन Bike है, बार बार इसकी माइलेज सेट नहीं करनी पड़ेगी। और टायर इसके अंदर रेडियल है, कुछ भी चीज़ें खोलने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, तो Bike तो सही चलती है। लेकिन प्रॉब्लम की बात की जाए तो जैसा कि मैं आपको बता दूँ, इसके अंदर डबल वायर एक्सीलेटर वायर लगी होती है तो एक्सीलेटर टाइट चलता है, तो हमने इसके अंदर सिंगल वाली लगा दी जो अब न्यू मॉडल में आ रही है। और उसके अलावा जैसे कि मैंने आपको एक वीडियो बनाई थी तो उसमें कहा था कि इंजन से जब आप स्लो कर देते हैं तो ठक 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 करता है, तो इसमें भी करता है। अब आने अब यहाँ पर मैं आपको ये बता दूं, वर्जन थ्री जो आई है वो इससे ज़्यादा स्मूथ चलती है, ज़्यादा बेटर चलती है। इसमें जैसे इसका एक्सीलेटर थोड़ा सा टाइट चलता था, दो तारें लगी थी, तो इसके अंदर थोड़ा सा स्मूथनेस उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं थी। वर्जन थ्री इससे ज़्यादा अच्छी है। अब रही बात इंजन ऑयल इसके अंदर कम होता है, बाकी जब रेडियल टायर लगे हैं तो थोड़ा सा महंगे टायर महंगे टायर आपको पड़ेंगे, चौड़े टायर हैं और थोड़ा सा जल्दी घिसते हैं। अब जैसे कि और जो नायलॉन टायर होते हैं उनके मुकाबले ये कम चलता है और इसका अगला सॉकर जो है उसकी सॉकर सीलें महंगी आती हैं। तो इसलिए मैं आप लोगों को अभी तक नहीं बता रहा था। फिलहाल इसको चलने में जो भी खर्चा हुआ है मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी है और इसीलिए मैंने वीडियो की शुरुआत में आपसे विनम्र निवेदन किया था कि आप इस वीडियो को सही से देख लें। अब बहुत से लोगों ने कहा कि मैंने उन्होंने हमारी वीडियो को देखकर Bike ली है FZS, तो उनकी Bike थोड़ी सी माइलेज कम दे रही है। तो दोस्तों आप पहले ये देख लें कि पेट्रोल आपके में सही पड़ रहा है या नहीं पड़ रहा है। अगर आपको प्रॉब्लम है तो आप सर्विस सेंटर में जाके उसको सही करवा सकते हैं। और इसीलिए मैंने आपको इस अभी तक इसलिए नहीं बताया था क्योंकि ऐसा नहीं कि जिस Bike को मैंने ख़रीद लिया वो बिल्कुल अमर हो गई है, ख़राब ही नहीं होगी और सभी लोग उसी Bike को ख़रीदेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता है। मेरी कंडीशंस अलग है, मैं बना भी लेता हूँ, मैं कोई भी Bike ख़रीद लूँगा सही चलेगी, लेकिन आपके साथ ऐसा नहीं हो सकता है। पहले आप देख लें कि आपका कितना बजट है, सारी चीज़ें देखने के बाद। और हमने इस Bike को सेकेंड हैंड ख़रीदा था। अब आप लोग अगर जानना चाहते हैं कि हमने सेकेंड हैंड क्यों ख़रीदा था, हमने जो है इसको क्या सोच के ख़रीदा था, पल्सर क्यों नहीं ली, अपाचे क्यों नहीं ली, इसको हमने क्यों लिया था, तो इसके ऊपर अगर आप एक वीडियो चाहते हैं तो मैं, अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो मैं उस वीडियो को भी बना दूंगा। आप लोग कमेंट करके बताएं इस चीज़ के ऊपर। फिलहाल इसमें ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं आई। अब हम प्रॉब्लम इसलिए नहीं है, इस चीज़ को भी आप ध्यान से समझ लें, क्योंकि हम इस Bike को बनाना जानते हैं, टाइम टू टाइम सारी चीज़ें करते रहते हैं। बाकी ऐसा नहीं है कि इस Bike में प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आप बहुत ज़्यादा रफ राइडिंग करेंगे और टाइमिंग से इसकी सर्विस नहीं करवाएंगे और इंजन ऑयल नहीं चेंज करवाएंगे तो आपके साथ प्रॉब्लम हो सकती है। बार बार आपका पेट्रोल ख़त्म होगा, आप पेट्रोल नहीं डलवाएंगे और फ्यूल इंजेक्शन वाली Bike है तो इसका फ्यूल पंप भी ख़राब हो सकता है। लेकिन ऐसी कोई भी चीज़ें हमने इसमें नहीं की है, बिल्कुल सही तरीका जो होता है उसी हिसाब से चलाइए। हाँ ये है कि मैं Bike को तेज़ भी चला लेता हूँ, ख़राब रास्तों पर भी चलाता हूँ, बहुत ज़्यादा इसको प्यार नहीं करता हूँ। आप देख रहे हैं कंडीशन ऐसी है, ऐसा नहीं कि रोज़ उसको धुलता रहता हूँ। सही चीज़ें सही तरीके से सही टाइम से मैं करता रहता हूँ, इसलिए Bike सही चलती है। इसलिए अब आप लोगों को अगर Bike ख़रीदनी है तो मैंने आपको इसके बारे में बता दिया है। आगे चल के हो सकता है ये कुछ जब ये चल जाएगी हो सकता है इसके अंदर हमें इसकी सिलेंडर किट चेंज करनी पड़ सकती है। आगे चल के कोई प्रॉब्लम आएगी तो वो मैं आप लोगों को बता दूंगा। आगे जो Bike खरीदूंगा उसके बारे में भी बता दूंगा। और जब मैं एक ब्लॉग चैनल बनाने वाला हूं उस पर मैं मैं आपको बताऊंगा कि मेरी पहली Bike कौन सी है, उन सारी चीज़ों के बारे में जानकारी दूंगा। तो अब अगर आप Bike ख़रीदना चाहते हैं तो आप सोच समझ लें, आप औरों से पूछ लें, अपनी कंडीशन देख लें, अपने पैसे देख लें, सारी चीज़ें देखने के बाद तब आप किसी निर्णय पर पहुँचे। किसी को देखकर, चाहे मुझे हो चाहे किसी को देखकर, आपको कोई भी चीज़ खरीदने की आवश्यकता नहीं है दोस्तों। ऐसा नहीं क्योंकि आपकी कंडीशन के अनुसार वो चीज़ आपको नुकसान भी पहुंचा सकती है, आपको फ़ायदा भी पहुंचा सकती है। तो सारी चीज़ें सोच विचार कर ख़रीदें। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो, आप लोग और जानना चाहते हैं तो आप इसके लिए कमेंट करें, और आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, जिससे और भी लोग जान सकें। और वर्जन थ्री की परफॉर्मेंस में और इसकी परफॉर्मेंस में कोई बहुत ज़्यादा का अंतर नहीं आएगा, इसलिए मैंने आपको सारी बातें क्लियर कर दी है। वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। और आपकी इच्छा है तो आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन मैंने उसका लिंक दिया हुआ है। तो हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।